इस चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। आज की वीडियो में हम लोग जितना भी पीजी सेमेस्टर आप सुनते हैं, PG semester 1, semester 2, semester 3, semester 4, उन सभी का EXAM PATTERN, साथ ही साथ पासिंग क्राइटेरिया क्या होता है और थोड़े बहुत टिप्स देंगे कि आप कैसे एग्ज़ाम को अच्छे तरीके से निकाल सकते हैं। क्योंकि आपको पासिंग क्राइटेरिया पता होगा तो आप अच्छे तरीके से समझ पाएंगे कि तैयारी कैसे करनी है, कितने मार्क्स लाने हैं, ये सारी चीज़ें। और ऐसा नहीं है, ये देखिए मैंने ये खुद से बनाया और आप यहाँ पे सारी चीज़ एक एक करके हम लोग कवर करेंगे। ओके, और भी चीज़ें मैंने यहाँ पे लाया है, जैसे कि आपके समझाने के लिए मैंने EXAM PATTERN समझाने के लिए आ, आपको थोड़ा सा एग्ज़ाम का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मैंने लिया है और साथ ही साथ एग्ज़ाम का जो रिजल्ट होता है एग्ज़ाम देने के बाद आता है उसको भी मैंने लिया है, ताकि चीज़ें आपको डाउट रहे ही ना, सारी चीज़ें क्लियर हो जाए आज की वीडियो। हो सकता है वीडियो लंबी होगी लेकिन आप लोग देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पीजी। पीजी में आपके 2 ईयर की पढ़ाई होती है, ये तो जनरल चीज़ें हैं, पता होगी। पीजी में एमए, एमएससी, एमकॉम में सब में 2 साल की पढ़ाई होती है। तो आपको 2 साल में कितने पेपर देने होते हैं? पहले साल में आपके 2 सेमेस्टर देने होते हैं, सेमेस्टर 1 एंड सेमेस्टर 2। सेकेंड ईयर में आपको 2 सेमेस्टर और देने होते हैं, सेमेस्टर 3 एंड सेमेस्टर 4। तो सबसे पहले शुरू करते हैं सेमेस्टर 1 से। सेमेस्टर 1 में देख लो कैसे है। सेमेस्टर 1 की जब तक बात करेंगे तो आपको टोटल 5 पेपर देने पड़ेंगे। पांचों पेपर जो हैं 100 मार्क्स के होने वाले हैं। अब यहाँ पे मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन अलग-अलग तरीके से किया गया है, लेकिन हम लोग सबसे पहले समझते हैं 5 पेपर कौन-कौन से हैं वो देख लेते हैं। तो आपका जो ये है पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3, पेपर 4, ये चारों पेपर जो आप देख रहे हैं येलो कलर में, ये चारों मेन पेपर्स होते हैं। ये मेन पेपर्स होते हैं और यही आपका रिजल्ट डिसाइड करते हैं। और एक आपका पेपर होता है AECC 1, ये क्वालिफाइंग नेचर का होता है और इससे आपका रिजल्ट पे इम्पैक्ट नहीं होता है, बस आपको क्वालिफाई करना होता है। तो ये आपके सेमेस्टर 1 के 5 पेपर हो जाएंगे। अब आप लोगों का बहुत सारा कन्फ्यूजन होगा ये सीसी मतलब होता क्या है, तो हम लोग वीडियो को आगे जब बढ़ेंगे तो वहाँ पे आप देख लेना। पहले समझो 4 पेपर होंगे और चारों पेपर आपके 100 मार्क्स के होंगे, जिसमें आपका जो चारों मेन पेपर है सीसी वाले, उनके थ्योरी एग्जाम 70-70 मार्क्स के होंगे, मतलब सबके 70-70 मार्क्स के एग्जाम होंगे। इसके भी 70 मार्क्स के, इसके भी 70, इसके भी 70, इसके भी 70। 70 मार्क्स का आपका थ्योरी होना है और 70 मार्क्स जो थ्योरी होगा उसमें पासिंग मार्क्स कितना रहता है, तो आप इससे ज़्यादा ले आओ, आप पास हो जाएंगे एग्जाम में। 31.5 यानी 32 मार्क्स आप लाते हैं तो आप पास हो जाएंगे थ्योरी एग्जाम में। और साथ ही साथ थ्योरी एग्जाम पास कर लेने से कुछ नहीं होता है, आपको जो एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी होता है, यानी आपके इंटरनल एग्जाम भी हो सकते हैं, प्रैक्टिकल भी हो सकते हैं, ये आपके सब्जेक्ट पर डिपेंड करता है। तो ये 30 मार्क्स का होगा, ये आपके कॉलेज में होगा और इसमें भी आपको पास करना जरूरी है। सिर्फ थ्योरी एग्जाम पास कर लेने से कुछ नहीं हो जाता है। इसमें पासिंग मार्क्स कितना दिया है, 30 में से आपको साढ़े तेरह नंबर यानी 14 नंबर लाना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि 70 मार्क्स यहाँ पर है, उसका जस्ट आप करेंगे तो आधा नंबर ले आओगे तो पास हो जाओगे। यहाँ पे भी देखो 30 नंबर है उसका आधा ले आते हैं तो आप पास हो जाओगे, लगभग में आ जाता है ना। अब आते हैं क्वालिफाइंग पेपर, जो ये भी 100 मार्क्स का होता है, लेकिन ये मार्क्स जो है इसका डिस्ट्रीब्यूशन 50-50 किया गया है। 50 मार्क्स का थ्योरी होगा, 50 मार्क्स का आपका क्या होगा, इंटरनल एग्जाम्स होंगे। इंटरनल एग्जाम क्या होंगे, Syllabus हम लोग जब देखेंगे वहाँ पे देख लेंगे, पहले यहाँ पे बात को समझना है, ठीक है। तो 50 मार्क का आपका थ्योरी एग्जाम होगा जिसमें आपका 22.5 आपका पासिंग मार्क्स दिया गया है, और आपका जो इंटरनल एग्जाम होगा वो 50 मार्क्स के होंगे, इसमें पासिंग वही 50 आधा कर लो, 50 का आधा, उससे कम थोड़ा सा, यहाँ लाओगे पास कर जाओगे। तो ये है पार्ट जो सेमेस्टर 1 है उनकी कहानी। सेमेस्टर 2 में चीज़ें बदल जाती है, पेपर बढ़ जाते हैं और वहाँ पे एग्ज़ाम भी के नंबर बढ़ जाते हैं। यहाँ पे आपके टोटल 400 मार्क्स के मेन पेपर हो रहे थे, सेमेस्टर 2 में छः पाँच सौ मार्क्स के आपके होंगे पेपर। लेकिन आपका जो ये क्वालिफाइंग पेपर होगा हर साल एक पेपर रहेगा, हर साल एक पेपर आपका क्वालिफाइंग रहेगा। तो सेमेस्टर 2 का हम लोग देख लेते हैं, फिर पासिंग क्राइटेरिया पे भी हम लोग बात करेंगे, आप बस समझना। सेमेस्टर 2 में भी आपके जैसा कि मैंने बताया टोटल 5 मेन पेपर होंगे और एक तो हर साल आपको एक क्वालिफाइंग पेपर देना ही देना है, ये हर साल रहता है, चारों सेमेस्टर में एक एक बार ये आपके सामने आएगा। तो यहाँ पर देखो 1 2 3 4 5 6, ये 5 पेपर हैं, पांचों पेपर के एग्जाम देने हैं, टोटल 100 मार्क्स के। इसमें भी मार्क डिस्ट्रीब्यूशन वैसे ही है, 70 थ्योरी, ठीक है, और 30 क्या आपका इंटरनल एग्जाम, 70 थ्योरी 30 इंटरनल एग्जाम, सबका सेम रहता है। ओके, एग्जाम जो आपका होगा 3 घंटे का एग्जाम होता है। जो थ्योरी वाला एग्जाम होगा 70 मार्क्स वाला, 70 मार्क्स का जो पेपर होता है वो 3 घंटे का एग्जाम होता है, तो आप वहाँ से समझ सकते हैं। तो ये सेमेस्टर 2 की बात हो गई। अब सेमेस्टर 3 में भी सेम प्रोसेस है, आपके टोटल कितने पेपर होंगे मेन वाले, मेन वाले आपके टोटल 5 पेपर होंगे 500 मार्क्स के, और ये एक एक्स्ट्रा में आ जाता है डीएसई। डीएसई एक आपका एक्स्ट्रा पेपर है, क्वालिफाइंग पेपर है, ये आपके एक पेपर होंगे, तो टोटल 600 मार्क्स के हो जाएंगे। तो सेमेस्टर 4 में आपके जो पेपर होते हैं मेन पेपर दो ही होते हैं, दो मेन पेपर होते हैं और एक आपका ये एक्स्ट्रा वाला क्वालिफाइंग पेपर। तो आपके दो मेन पेपर होंगे और एक आपका क्वालिफाइंग पेपर होगा। अब सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट डिपेंड करता है, जैसे कि साइंस वालों का एग्जांपल मैं देता हूँ, इनके जो इलेक्टिव पेपर्स होते हैं ढेर सारे होते हैं। अब आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा इलेक्टिव ले रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिस्ट दिया गया है, ये जूलॉजी का मैंने एग्जाम्पल लिया है बस आपको समझाने के लिए। जैसे कि सबका अपना अपना नाम होता है, ई सी आई ए में ये आ जाता है, ठीक है, ये होते हैं कुछ ऑप्शंस, तो ये आपके हैं। तो ये सेमेस्टर 4 की कहानी है। तो I hope exam समझ गए होंगे। अब EXAM PATTERN समझ लो, फिर बात को आगे बढ़ाएंगे Syllabus के बारे में। EXAM PATTERN को समझने के लिए सबसे बढ़िया जरिया जो होता है आपका होता है प्रीवियस ईयर। प्रीवियस ईयर में आपको पता चल जाता है कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप देख लो, जैसे कि मैंने बताया, ये मैंने सेमेस्टर 1 का लिया है, सेमेस्टर 2 का भी कोई भी देने जाओगे एग्जाम तो इसी तरीके से आपका एग्जाम पड़ेगा। आपका 70 मार्क्स का एक पेपर होगा जिसमें 3 घंटे का समय होता है, आपको देना होता है। एग्जाम में ऑब्जेक्टिव भी आते हैं, सब्जेक्टिव भी आते हैं। ऑब्जेक्टिव जो होता है कंपलसरी नेचर होता है, यानी आपको बनाना ही बनाना है, नहीं बनाओगे तो आपके मार्क्स काटे जाएंगे, ठीक है, उसमें आपको कोई छूट नहीं। तो आपको यहाँ पर 10 आपके देख सकते हो, ये सारे क्या हैं, ये सारे आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है आपके Syllabus के, के बेसिस पे। तो आपका जो एग्जाम पेपर होगा ना 3 पार्ट में डिवाइडेड होगा, पार्ट ए, Part B, part C. Part A में होंगे एमसीक्यू, पार्ट टू में होंगे शॉर्ट आंसर, पार्ट सी में होंगे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। तो यहाँ पे वही सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। ये सारे हमारे पीडीएफ जो हैं आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं हमारे वहाँ पे जुड़ के। देखो शॉर्ट टाइप के जो क्वेश्चंस होंगे वहाँ पे आपके कितने क्वेश्चन बनाने होंगे, चार क्वेश्चन बनाने होंगे और चारों क्वेश्चन पाँच पाँच मार्क्स के होंगे तो टोटल बीस हो जाएगा, ठीक है। मतलब एक क्वेश्चन आपको छूट मिलेगा। और यहाँ पे देखो कोई तीन बनाना है और तीनों दस दस मार्क्स के हैं तो तीस मार्क्स के टोटल हो गए। नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं तो लॉन्ग आंसर टाइप में देखोगे तीन ही बनाने हैं आपको, सात आठ नौ दस, यानी चार क्वेश्चन रहते हैं उसमें तीन बनाना रहता है, तो ज़्यादा ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको, एक क्वेश्चन छोड़ने का ऑप्शन मिला, मिल जाता है एग्जाम में। ठीक इसी प्रकार आपका जो अगला पेपर होगा C C two, C C three, इसी पैटर्न पे होने वाला है। सारा पेपर इसी पैटर्न पे होता है, जितने भी सत्तर मार्क्स के एग्जाम होंगे सब इसी पैटर्न पे होंगे। तीन पेपर ए बी सी में आपका तीन पार्ट में क्वेश्चन डिवाइडेड रहेगा और तीनों में M C Q, short answer, long answer सब आएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं Syllabus पे। Syllabus कहाँ से डाउनलोड करोगे तो ये patliputra University का वेबसाइट है, आप यहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, या फिर टेलीग्राम पे भी पीडीएफ अपलोडेड है, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो ये आपका Syllabus है, आप लोग देख लेना, ये मेरा रिक्वेस्ट है, क्योंकि Syllabus देखोगे तो चीज़ें बहुत क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी, आपको समझने में आसानी होगी। तो मैं किसी दो सब्जेक्ट का Syllabus लेता हूं आपको समझाने के लिए ताकि क्लियरेंस आए। एक मैं साइंस वाला लूँगा और एक आर्ट्स वाला लूँगा, ठीक है, एमए वाला और एक एमएससी वाला, तो दोनों का लूँगा। जिनका एमए है वो एमए वाले सेक्शन देखेंगे, जिनका एमएससी है वो एमएससी वाले देखेंगे, वीडियो को आगे बढ़ा करके। फॉर एग्जांपल एमए में हम हिस्ट्री का Syllabus आपको शेयर कर रहे हैं। हिस्ट्री में भी देखना है क्या क्या आपको पढ़ना है, क्या क्या नहीं पढ़ना है। अब जितने भी चीज़ें मैंने आपको समझाई, semester one, semester two, semester three, semester four, आपके चार सेमेस्टर होंगे, पूरे दो साल का जो आपका पीजी कोर्स है उसमें उसमें आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे सारा यहाँ पर दिया गया है। सेमेस्टर वन जो होता है उसमें आपके पाँच आपके पेपर्स होते हैं, जिनमें चार आपके मेन पेपर होता है और एक आपका क्वालिफाइंग पेपर होता है। क्वालिफाइंग पेपर का नाम होता है AECC one. और आपको टोटल कितने क्रेडिट पॉइंट दिए जाते हैं, टोटल क्रेडिट पॉइंट आपके 25 दिए जाते हैं। पर पेपर आपको 5 क्रेडिट पॉइंट दिए जाएंगे, तो टोटल 5 पेपर है तो पाँच इंटू पाँच ट्वेंटी फाइव हो गया। अब चूंकि जैसे कि मैंने बताया सेमेस्टर टू जो होता है आपका, सेमेस्टर टू उसमें पाँच की जगह बजाय छः पेपर्स होते हैं, तो छः पेपर्स के आधार पे पाँच, सब पर पेपर क्रेडिट पॉइंट तो छः पच्चीस तीस हो जाता है, ठीक है। और आपके ये, ये जो दिया गया ना लर्निंग आवर्स है, मतलब इतना घंटा पढ़ाई करोगे तो आपकी पेपर्स की तैयारी हो जाएगी। उसके बाद आप देखिए पांच मेन पेपर, एक इलेक्टिव पेपर, इलेक्टिव जो आपका होता है, इलेक्टिव पेपर जो होता है वो उसका नाम होता है AEC one. Semester two की कहानी है, सेमेस्टर थ्री की जो कहानी है आपका ये देख लीजिए, इलेक्टिव पेपर ये होगा और सेम सेमेस्टर टू की तरह होता है। सेमेस्टर फोर की जो कहानी है आप देखिए टोटल तीन ही पेपर होंगे और पाँच पर पेपर क्रेडिट पॉइंट पाँच मिलते हैं, तो तीन इंटू पाँच पंद्रह हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पे आपके नंबर ऑफ इलेक्टिव पेपर्स कितने हो जाते हैं सेमेस्टर 4 में, यहाँ पे 3 दिए गए हैं। कौन कौन, ई सी वन, ई सी टू और यहाँ पे मैंडेटरी वाला में आपको लगाया गया है स्टार, और इन दोनों में आपको चूज़ करना रहता है कि आप कौन लेना चाहते हैं। अब ये दोनों में आपको एक चॉइस दिया जाता है कि कौन आप लेना चाहते हैं, डी एस सी या जी ई। तो ये आपकी चीज़ें हैं। आप टोटल मिला लोगे चारों सेमेस्टर के तो इतने हो जाएंगे, देख लो सबके मिला लेंगे कितने पेपर्स आपको पड़ेंगे टोटल। क्रेडिट पॉइंट की बात करें चारों ईयर मिला के तो 100 हो जाएंगे। अब जिन लोगों को भी डाउट था ना सीसी मतलब होता क्या है, तो यहाँ पे आपके Syllabus में ही दिया गया है, बहुत अच्छे से समझाया गया है, जैसे बच्चा को डिफिनेशन दे के समझाया जाता है, ठीक है। कोर, कोर कोर्स होता है सीसी मतलब इलेक्टिव, ईसी मतलब होता है इलेक्टिव कोर्स, डीएससी का फुल फॉर्म भी दिया गया है डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव कोर्स, और जीई का भी दिया गया है जेनेरिक इलेक्टिव कोर्स। तो इसीलिए मैंने कहा कि आपको Syllabus डाउनलोड करके एक बार देखना है, आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिलती है। और जो आप ये AEC सुन रहे थे, AEC का मतलब होता है एबिलिटी इन्हांसमेंट कोर्सेज, ओके। और आपका जो ये फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ने वाला ये वाला पेपर, उसका फुल फॉर्म होता है एबिलिटी इन्हांसमेंट कंपलसरी कोर्सेज। इसमें कुछ ज़्यादा आपको कराई नहीं जाती है, इन्वायरमेंट से रिलेटेड, स्वच्छ भारत अभियान से रिलेटेड चीज़ें आपकी थ्योरी एंड आपका जो है एबिलिटी चेक किया जाता है इन्वायरमेंट से रिलेटेड, ठीक है। और यहाँ पर साफ साफ अच्छे लफ्ज़ों में लिखा गया जो आपका सी जी पी ए बनेगा वो डिसाइड होगा कि आपका परफॉर्मेंस कैसा रहा है 16 कोर्सेज में, जिसमें 14 कोर्स तो आपके मेन कोर्स हो जाते हैं, 14 यानी कोर कोर्सेज हो जाते हैं, और एक आपका होता है 2 यहाँ पर इलेक्टिव कोर्सेज होते हैं। तो ये आपका डिसाइड करेगा कि हाँ क्या आपका परफॉर्मेंस रहा 2 सालों में, पीजी आपने कैसे पास किया है, ठीक है। तो वही वाली बातें हैं। सेमेस्टर 1 में आपके ये, ये सारी चीज़ें मैंने बता रखी है, सेमेस्टर कितने पेपर होते हैं कितने नहीं। तो ये जो आपका इंटरनल एग्जाम होता है 30 मार्क्स का, उसको कैसे मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, ये ESE के बाद होता है CIA। CIA मतलब कुछ नहीं, जनरल टर्म में आप इंटरनल एग्जाम समझिए, इसका फुल फॉर्म होता है continuous internal, continuous internal assessment. तो ये होता है और 30 मार्क्स का होता है। ये आपका थ्योरी एग्जाम होने के ख़त्म होने के बाद होता है। और यहाँ पर देखो 30 मार्क्स है टोटल, और कैसे कैसे देना है तो आपके 2 मिड सेमेस्टर रिटन टेस्ट होगा जिसमें 15 मार्क्स का होता है, तो इसमें आप जितना लाएं वो देख लेना। फिर सेमिनार हो भी सकता है, कई कॉलेज में क्यूज होता है, तो ये आपके कॉलेज पे डिपेंड करता है, जो दोनों में से कोई एक होगा उसको 5 मार्क्स में। तो ये मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन देख लेना, असाइनमेंट के लिए 5 मार्क्स, आपके बिहेवियर पंक्चुअलिटी कंडक्ट के लिए 5 मार्क्स, टोटल मिला के 30 मार्क्स हो जाएंगे। और ये हर साल होगा क्योंकि हर साल आपके 4 पेपर हैं, 5 पेपर हैं और 70-70 मार्क्स के हैं। 30 मार्क्स का हर पेपर रह जाता है ना, 30 मार्क्स का हर साल हर पेपर में ये पैटर्न फॉलो होगा, ठीक है। तो ये 30 मार्क्स ऐसे डिवाइड होता है। AEC, AECC, इसमें क्या-क्या चीज़ें आपसे दिखी जाती है, skill development, human values and professional ethics and and gender sensitization. तो यहाँ पर चीज़ें हैं, इन्वायरमेंट से रिलेटेड चीज़ें हैं, मैंने बताई ना आपको, इन्वायरमेंट से रिलेटेड पढ़-, पढ़नी पड़ेगी, स्वच्छ भारत अभियान, ये सारे आपकी चीज़ें होती है, जिसमें 50 आपका थ्योरी, 50 आपका प्रैक्टिकल। इनका Syllabus भी मैं आपको थोड़ी देर बाद दिखाऊंगा, ठीक है। 50 मार्क्स में थ्योरी में क्या-क्या पढ़ना होता है।
अब जैसा कि मैंने बताया आपका जो ये CIA है यानी कंपलसरी पेपर नहीं है, क्वालिफाइंग पेपर है, 50 मार्क्स के होंगे। उसके आपके पचास मार्क्स जो इंटरनल में मिलने वाले हैं क्वालिफाइंग पेपर के, क्योंकि थ्योरी तो 85 का हो रहा है ना, 50 इधर मिलेंगे इंटरनल, कैसे मिलेंगे उसका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे है, आप लोग देख लीजिएगा। अब ये जो चीज़ें हैं मैंने ऑलरेडी अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिखाया था ना, उसी का चीज़ है, तो ये आपको क्लियर नहीं हो गया होगा। मैंने बताया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आपके क्वेश्चन 3 पार्ट में डिवाइडेड रहेंगे, MCQ, short answer, long answer. तो ये सारी चीज़ें फिर से एक्सप्लेन करेंगे तो वीडियो और लंबी होगी। ऑलरेडी कवर्ड, ऑलरेडी। तो ये आप देख लीजिए कंक्लूजन है। सेमेस्टर 1 में आपके कितने पेपर होंगे, 5। सेमेस्टर 2 में आपके कितने होंगे, 6। कंक्लूजन है, आप देख सकते हो यहाँ पे। और सेमेस्टर 3 में आपके इलेक्टिव पेपर्स कितने होंगे, 2 होंगे। अब चूंकि जो हिस्ट्री के स्टूडेंट होंगे वो अपना Syllabus यहाँ से देख सकते हैं कि सेमेस्टर 1 में पहला पेपर जो होगा उसमें क्या पढ़ना है, सेकेंड पेपर में यहाँ पर क्या पढ़ना है, थर्ड पेपर में क्या पढ़ना है, ये सारी चीज़ें। ये हिस्ट्री वालों का Syllabus मैंने उठाया तो हिस्ट्री वाली चीज़ें लिखी गई है। अदर सब्जेक्ट का देखोगे तो उसमें भी वैसे ही सेम दिया रहता है, ठीक है। अब नीचे में यही सब जो चीज़ें लिखी गई है ना नीचे में, वही पर पेपर अब डिटेल में चीज़ें समझाई गई है। सेमेस्टर 1 पहला पेपर जो है ये, और पूरा डिटेल Syllabus यहाँ पे दिया गया है, क्या क्या पढ़ना है, कैसे कैसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं इस पेपर से, ठीक है। देखो डिफाइन किया गया ना, आपके जो Syllabus होगा ना वो पर पेपर, जैसे कि ये पहला पेपर है 5 यूनिट में डिवाइडेड रहेगा। विश्वास नहीं हो रहा है तो आप देख लीजिए यूनिट 1, यूनिट 2 से लेकर के यूनिट 5 तक डिवाइडेड रहेंगे, और क्वेश्चन सारे यूनिट से आते हैं एग्जाम में, तो सारा यूनिट पढ़ना भी कंपलसरी हो जाता है। क्वेश्चन कहाँ से आते हैं कहाँ से नहीं आते हैं, तो ये आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बताएगा, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है, कर लीजिएगा, पीडीएफ अपलोडेड है टेलीग्राम पे। ठीक उसी प्रकार से सेकेंड पेपर CC-2 का है, CC-3 का भी मिलेगा, CC-4 का भी मिलेगा। तो ये जो आप Syllabus देख रहे हैं आपका, ये क्वालिफाइंग पेपर है, ठीक है। इसमें देखो ए एंड बी डिवाइडेड है, मैंने बोला ए ई सी में दो चीज़ें आपको करनी रहेगी, इन्वायरमेंट से पढ़ना रहेगा और स्वच्छ भारत अभियान। इन्वायरमेंट आपको टोटल 3 क्रेडिट पॉइंट देता है, स्वच्छ भारत अभियान तो आपको टोटल 2 क्रेडिट पॉइंट्स देते हैं। और आपको ये लर्निंग आवर्स बताएंगे कितने घंटे में आप ये सब सीख, सीख सकते हैं, लर्निंग थ्योरी, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें आप खुद से पढ़ने वाली आप लोग पढ़ लीजिएगा। आपके Syllabus यहाँ पे भी 5 यूनिट में डिवाइडेड है, यूनिट 1 यूनिट 2 करके। आ, ये जो आपका AECC 2 है ये भी आपका आप देखेंगे तो इसमें भी 3 क्रेडिट पॉइंट इसके लिए human values and professional ethics and gender sensitization के लिए आपके 2 क्रेडिट पॉइंट। ये सारे डिटेल Syllabus मैं यहाँ पर डिस-, डिस्कस नहीं करने वाला हूँ, आप लोग को देखना है आ, सारी चीज़ें, ठीक है। फिर ये आपका जी जो होता है उसके चीज़ें बताई गई है कि 5 क्रेडिट पॉइंट आपको दी जाएंगे, क्या क्या पढ़ना है, एच टी एम एल, ये सारी चीज़ें, प्रोग्रामिंग है, this and that, okay. फिर देख लो आप, ये सारा Syllabus आपको ही पढ़ना है, आप स्टूडेंट हैं, सिंसियरिटी आप दिखाइए, Syllabus डाउनलोड करिए, आप पूरा पढ़ डालिए क्या क्या पढ़ना है आपको, क्योंकि आपको एग्जाम देना है तो आपको पढ़ना पड़ेगा। अब कुछ चीज़ें मैं बता दूं, कुछ जो सब्जेक्ट होते हैं जहाँ पे प्रैक्टिकल भी आपको देने होते हैं, जैसे कि जूलॉजी। जूलॉजी का Syllabus जब देखोगे आप, साइंस वालों को मैं थोड़ा सा Syllabus दिखाता हूँ।
ये जो Syllabus आप देख रहे हैं ना, पीजी का है और जूलॉजी का मैंने लिया। केमिस्ट्री वालों, बोटनी वालों भी समझ लेना यहीं से, क्योंकि आपका भी सेम ही रहेगा। आपके मैंने बताया आपके फर्स्ट सेमेस्टर में 4 पेपर होंगे मेन और एक पेपर होगा क्वालिफाइंग। अब ये जो साइंस वालों का है ना थोड़ा अलग हो जाता है, क्योंकि 4 पेपर में आपके 3 ही पेपर का थ्योरी होता है, एक पेपर का तो आपका सीधा सीधा प्रैक्टिकल होता है 100 मार्क्स का, और प्रैक्टिकल आपके 2 सीटिंग में होते हैं। सारी चीज़ें आपको यहाँ पे इस Syllabus में मिल जाएगी। लेट्स से एग्जाम्पल, ये देखो सेमेस्टर 1 का है, आपका 3 पेपर होगा थ्योरी वाला, थ्योरी आपका भी 70 मार्क्स का ही रहता है, 30 मार्क्स का आपका इंटरनल एग्जाम होते हैं, ठीक है, इंटरनल असेसमेंट होते हैं। अब देखो चौथा जो होगा ना पेपर, यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर में चौथा पेपर जो आपका ये मेन पेपर है उसमें प्रैक्टिकल सीधा सीधा है, आपको यहाँ पर एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। 70 मार्क्स के प्रैक्टिकल होंगे, फर्स्ट सीटिंग में होंगे, ठीक है, सेकेंड सीटिंग में होंगे, लगभग 6 घंटे का एग्जाम चलता है प्रैक्टिकल का एग्जाम, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको दी गई है। और ये सेमेस्टर 2 में भी रिपीट होगा। सेमेस्टर 2 में आपके टोटल मेन पेपर कितने थे, तो बोलेंगे टोटल 5 मेन पेपर था, तो 5 में से 4 ही का आपका थ्योरी होगा, एक का आपका प्रैक्टिकल हो जाएगा। सेम सेमेस्टर 3 में, सेम सेमेस्टर 4 में आपका फिर इलेक्टिव पेपर आ जाता है, तो वहाँ पे भी चीज़ें थोड़ा अलग है, बीए और सॉरी एमए एमकॉम से अलग है एमएससी वालों का थोड़ा। तो देखो आपका ये सेमेस्टर 4 का मैं दिखा देता हूँ, फिर वीडियो को थोड़ा सा रिजल्ट देखेंगे फिर एंड करेंगे। तो सेमेस्टर 4 में आपके एग्जाम होंगे, फिर एक पेपर एग्जाम का होगा और एक पेपर सेमेस्टर 4 में आपका क्या होगा, प्रैक्टिकल का होगा। ये भी 70 मार्क्स के होंगे, 2 सीटिंग में आपके एग्जाम पड़ेंगे और टॉपिक वाइज दिए गए। तो आप, आप लोग अपना Syllabus डाउनलोड करके चीज़ें समझिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब आओ हम लोग समझते हैं पा, पासिंग क्राइटेरिया क्या है। तो जितने भी आपके मेन थ्योरी एग्जाम हैं, थ्योरी एग्जाम में सारे पेपर्स में आपको 45% से ज़्यादा मार्क्स लाने पड़ेंगे। 45% क्या, यही वाला यार जो मैंने समझाया आप लोगों को, 70 मार्क्स में इतना लाना, ये 45% ही तो है पासिंग मार्क्स, तो वही लाना पड़ रहा है। जितने भी आपके पेपर होंगे सब में 45% आपको लाना पड़ेगा। और जितने भी आपके इंटरनल एग्जाम पेपर्स होंगे, ठीक है, उसमें 45% आपको लाना होगा। और जितने भी साइंस वाले स्टूडेंट हैं वो ध्यान दें, आपके प्रैक्टिकल एग्जाम हैं, 45% सबसे मिनिमम है, इससे नीचे लाते हो तो फेल कहलाओगे, ठीक है। 44% वाले फेल हो जाते हैं, 43 वाले फेल हो जाते हैं, लेकिन 45 से ऊपर वाले सब पास हो जाते हैं। अब आपके मार्क्स के बेसिस पे आपके ग्रेड दिए जाते हैं, ग्रेड का क्राइटेरिया भी समझ लो। अगर आपके एग्जाम में 90 से 100 के बीच में आ रहा है तो आप बोल सकते हैं कि सबसे बढ़िया कैटेगरी में आ रहे हैं, वो मतलब ही होता है आउटस्टैंडिंग। और फिर यहाँ पर देखो एक्सीलेंट है, वेरी गुड वेरी गुड करके आपका ये मार्क्स के बीच में, इन सभी के बीच में अगर आपका मार्क्स आ रहा है, परसेंटाइल आ रहा है, ये परसेंटाइल है सब, ठीक है, तो अपना देख लेना आप कौन कैटेगरी में हैं। और जैसा कि मैंने बोला 45% से कम लाते हो तो फेल की कैटेगरी में डाल दिया जाए। तो अब यहाँ पे ग्रैंड टोटल क्या होता है, ग्रैंड टोटल जब भी आपका डिसाइड होगा आपके मेन पेपर्स पे होगा। तो सेमेस्टर 1 में आपके 4 ही मेन पेपर्स हैं तो आपके 400 ग्रैंड टोटल हो जाता है सेमेस्टर 1 में। लेकिन सेमेस्टर 2 और सेमेस्टर 3 में 500-500 के मेन पेपर होते हैं तो वहाँ पर ग्रैंड टोटल 500 बढ़ के हो जाता है। ये जो क्वालिफाइंग पेपर होता है ना, उसका ग्रैंड टोटल में नहीं लेना देना कुछ भी, उससे आपका मार्क्स डिसाइड नहीं होता, वो क्वालिफाइंग इन नेचर होता है। तो ग्रैंड टोटल जो होता है आपके मेन पेपर या कोर्स पेपर्स पे, आपके कोर कोर्सेज पे डिपेंड करता है। टोटल क्रेडिट पॉइंट क्या होता है, तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले Syllabus दिखाया, वहाँ पे आपको मैंने दिखाया कि पर पेपर आपके 5 क्रेडिट पॉइंट मिलेंगे, 5 पेपर इंटू 5 25 मैंने दिखाया ना, तो उस पर आपके उस पर क्रेडिट पॉइंट डिसाइडेड होते हैं। और ये जो सी जी पी ए है आपके टोटल सिक्स सिक्सटीन पेपर, जिनमें 14 मेन पेपर पूरा साल मिला के ये दिया जाता है, ठीक है। तो आपका जो पूरा पेपर है उसको मिलाकर जितना भी आपका ग्रेड बन रहा है वो सी जी पी ए के अंदर रखा जाता है। तो ये हो गया। अब प्रमोटेड वालों का स्टूडेंट का देख लेते हैं कि प्रमोटेड कौन हो जाते हैं, फेल कौन हो जाते हैं। फेल तो समझ ही गए ना, फेल तो ये देखो इससे कम लाने वाले 2 से ज़्यादा सब्जेक्ट में इतना से कम ला रहे हो तो फेल के कैटेगरी में डाल दिए जाओगे। जैसे कि ये किसी स्टूडेंट का है, ये सेमेस्टर 3 का मैं रिजल्ट एग्जांपल के लिए बस आपको दिखा रहा हूँ। आप लोग देखिए फेल कैसे हो जाते हैं। फेल ये स्टूडेंट जो हैं, ये इसका जिनका भी मैंने लिया है ये फेल नहीं है, ये प्रमोटेड है। प्रमोटेड इसलिए हैं क्योंकि इन्होंने पासिंग मार्क्स से कम मार्क्स लाए हैं। अब आपका यहाँ पर रिजल्ट साफ साफ लिखा रहता है कि आप पास हैं, फेल हैं, प्रमोटेड है। तीन ही चीज़ होता है, पास हो या फेल हो या प्रमोटेड हो। तो इनका प्रमोटेड लिखा गया। कारण सिंपल है, कारण देखो प्रमोटेड इन कौन सा पेपर 9031, ये वाला जो पेपर है इधर है 930112। यहाँ पे पासिंग मार्क्स टोटल 32 था, 70 नंबर का एग्जाम होता है, 32 पासिंग मार्क्स है। जिन्होंने इन्होंने बहुत कम लाया, 32 लाना था लेकिन 25 ही ला पाए, तो प्रमोटेड हो गए। तो किन्हीं एक पेपर में अगर आप ऐसा काम करते हैं, पासिंग मार्क्स से कम लाते हैं, तो प्रमोटेड की कैटेगरी में डाल दिए जाते हैं, ठीक है। और नीचे में फिर लिखा भी रहता है कि प्रमोटेड कैसे हो जाते हैं। आपको कम से कम 3 पेपर में पास होने चाहिए, ठीक है, तब आप प्रमोटेड कहलाएंगे। 3 पेपर में भी पास नहीं है, 2 ही पेपर में पास हो रहे हैं और बाकी सब में फेल हो रहे हैं, तो आप फिर फेल की कैटेगरी में डाल दिए जाएंगे। तो कम से कम 3 पेपर्स में पास हैं तो प्रमोटेड होंगे, ठीक है। टोटल 5 ही पेपर होता है यार, 5 में कम से कम 3 पास करना होना चाहिए तब प्रमोटेड होंगे, ठीक है। 5 में अब एक ही पेपर में आपने पास किया तो आप सरासर फेल हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। फेल का भी आपने समझ लिया, यही आपका C P A credit point, ठीक है, सी जी पी ए आपका ये डिसाइडेड होता है, आपको यूनिवर्सिटी देती है, ओके। ये सारी चीज़ें आपने देख लिया, सारे मैंने टॉपिक कवर कर लिए हैं पीजी वालों का, semester 1, semester 2, semester 3, semester 4, सारे लोगों का। तो I hope video अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और टेलीग्राम पे जुड़ जाएं, आपको हेल्प वहीं पे मिलेगा, पीडीएफ वहीं पे मिलेगा, ठीक है। It's all depends on you. मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching my video.